हालो हाल जी सार हां बच्छे सक्रियन दिखरी है सारे ना हां जी सार दिखरी है स्क्रियन ओके आज अब आ एक होर छोट जा टॉटक लवियां करने रोल ओफ एडुकेशनल इंस्टिटूशन्स और टीचर्स इन डेवल्पिंग अ कुल्चुर अफ पीस बेज़े एडुकेशनल इंस्टिटूशन्स हैं और टीचर्स नों क्या कर सकते हैं कुल्चर अफ पीस नों डेवल्प करन दे लेगी ठीक है लाइक सस्टेनेबल डेवल्पमेंट टीचर्स रोल इस वरी क्रूशल इन पीस एडुकेशन्स जिस तरह टीचर दा रोल बहुत इंपोर्टेंट है अपने कर्या सस्टेनेबल डेवल्पमेंट दे वेचे उसे तरह ही टीचर दा रोल बहुत जादा इंपोर्टेंट है अपने डेवल्प करना है उसनों इजीली बल देया सके कर आजा सके तैस जेवे सब पहला पॉइंट है दा टीचर शुड प्रवाइड ओपन माइंड नॉलेज कि सब पहला कर जड़ी अपने नॉलेज देनी है ओहू ऑपन माइंड नॉलेज देनी है बचा जड़ा डेटेल दे वेचा सारी नॉलेज से नॉलेजस देनी है यहींजमन राइट्ज दी पीस एडूकेशन दी और बच्चे यह एसनी opportunities भी प्रवाइट करनिया है, जिस दे नाल जिड़ा बच्चा है, वो हो सारे कम और decision जड़े हैं, वो अपने ठीक ठीक के दे नाल ले सके हैं. Second point, the teacher should respond fairly to concerns related to cultural and religious diversity. जिड़ा teacher है, उसने भी कोई cultural और religious diversity है, जड़ो class देवेच या educational institution देवेच ता उसनों सही तरीक के देना रिस्पॉंड करना है, उसने आप उसने बाइस नहीं होना है, ठीक हैं? Activities should reflect a variety of perspective, for example, race, gender, religion, cultural and national traditions. यह जड़ी variety है, एनानू जड़ा है, अलगलग करानी है, activities organized करानी है, और teacher ने neutral हैना है, educational institution जड़ा है, वो neutral रहेगा, वो किसे प्रादी कोई partiality, किसे भी बेशते नहीं करेगा. नेक्स है, टीचर शुड़ बी equipped with both content and learning process. टीचर नूँ दो चीज़ा दी जानकारी होनी चाहिए दिया, एक content दी, updated knowledge होनी चाहिए दिया, सारी जानकारी होनी चाहिए दिया, deep understanding होनी चाहिए content दी, और कला content आन दे नाल गलनी बननी. उस दिन आल, टीचर नूँ लर्निंग प्रोसेस दा भी पता होना चाहिए दिया, किसे तरह ज़ी लर्निंग है, वो बदिया हो सकती है, या किसे concept नूँ किसे सिखाना है बच्या नूँ, इस चीज़ दे बारे भी टीचर नूँ पूरी जानकारी या knowledge होनी चाहिए. या नूँ ए सारियां चीज़ा, rights और justice जड़ा है, सिखाना बड़ा मुश्किल हो जाएगा, अगर classroom दा या educational institute दा इन्वार्मेंट है, अगर वो सही नहीं है, अगर आपा बच्चे दी dignity नूँ, respect नहीं कर दे, ठीक है, फियर होके अपा किसे काम नूँ नहीं कर दे, मैं बि सब्सक्राइब, अगर आपा बच्चे दी बेच एक कल्चर जड़ा है, पीस दा, और justice या human rights दा, अपा उस नूँ develop कर सकते, प्रवाइड़ सब्सक्राइब, सब्सक्राइब, classroom दा इन्वार्मेंट है, ठीक है, वो अच्छा होना चाहीं जाहीं है, avoid lecturing, अपने lecture नहीं देन lecture तो जड़ा है, बच्चा बोर हो जादा है, बच्चा बच्चा नो अच्छा भी नहीं लगदा, lecture जड़ो teachers देने, क्या करना है, introduce participatory methods, ओना बच्चानों आपने involve करना है, participate करवाना है, हार activities देवेच, for learning, such as role play, discussion, games, simulations, etc. जड़ो यह चीज़ा ने, आपने बच्चानों इ participate करदा है, involve हुंदा है, active हुंदा है, आप किसे काम नो करके देखदा है, का उस टाइम जड़ा बच्चा है, वो जादा सारियां चीजानों सिखदा है, बच्चे समझा रहा है सारे नू? हां जी सराइब, हां जी सराइब, नेक्स है, टीचर मस्ट अवाइड तू मच फोकस on हीमर राइट अबूसेश, एम्पसाइस हुमर राइट अज अज पॉसितिव वड्यों सिस्टम एड अस तेंडर तो विच अवरीवन इसे इंटाइड, टीचर ने, हुमर राइट दी ग चीज ने यह एवेंट्स ने उन्हा ते जादा जोड नहीं देदना, वोदे नाल फिर बच्चे आनों, नेगटिव है जाएगा आटीटूड, ताद क्या एंफिसाइज करना है? पॉजिटी वैल्यू थे, हुमारेट्स ती पॉजिटी वैल्यू थे अपने जादा पॉइंट है कि सिंगल इंडिवीज्वल कें में का डिफ्रेंस एपा लास्टाइम नी गल करें सी कि नॉर्मली हार एक बच्चे देमां देविचे हुंदा है कि मैं कल्ला कुछ नहीं कर साक्या लेकिन टीचर ने एक गल अपने दिमाह देविच भी और बच्चियां दे दिमा चलना पहेगा जो तक अपा उस रात चलना गे नहीं ओधो तक लोग साधे नाल नहीं जुडनगे ठीक है यह बहुत जुरूरी है अगर आपने बच्चे देमां देविचे कोई चेंज इन एक्टिवल लेके आना है तीचर मस्ट भी ए लाइफ लॉंग लर्नर तीचर अपने उपर गल पर इस ही कंटेंट दी और लर्निंग प्रोसेस्स दी जानकारी दी ता उते मैं क्या सिगा कि जड़ा टीचर है उन्हों अपडेटेड नॉलेज होनी चाहिए और अपडेटेड नॉलेज कदो होएगी जोदो जड़ा टीचर है वो लाइफ लॉंग लर्नर पर गड़ेगा ओंटिनुसली पड़ेगा जोदो ओंटिनुसली पड़ेगा अपने आपनों इंप्रूव करेगा अपडेटेड नॉलेज उसनों हर फील्ड दी या स्पैसली अपने फील्ड दी होएगी ता ओओ बच्चेयानों लेटेस्ट इग्जामपल्स जे थूप अपने प्रवाइडर जेड़ा टीचर है वो अपडेटर नॉलेज उसनों हर गी तांग टीचर शुड है रिस्पेक्ट फर हुमन दिविनिटी और हुमन राइट्स और हुमन दिविनिटी और पीस रिस्पेक्ट करें क्योंकि जदो तक टीचर दा माइंड जेड़ा है अब बक्चे यान दे माइं नूऑ चेंग नहीं कर सकते गों फिक रिमिच पश को च्कारण को टीचर नूँ इमिडेट कर देया या टीचर alert to any possibility of gender bias in self or students, gender sensitivity होनी चाहिए दिया है, कि अगर साथे को लड़के भी बढ़ रहे हैं, लड़कियां भी बढ़ रहे हैं, तो उना दिया चाहिए प्रॉब्लम्स हैं, ठीक है, उस सारी तरह दिया प्रॉब्लम्स अपाने हैं, सुननी हैं, अलगलग तरह दिया प्रॉब्लम्स नहीं होना है, related to gender, teacher should develop gender sensitivity and gender responsibility in students, teacher नहीं गल समझानी हैं, कि सानों सारे में पर दूसरे दात्यान रखना है, responsible हैं, ऐसे सारे को दूसरे तरह ही help करना देली, teacher must believe strong in gender equality, teacher नहीं गल सारे दुमाह देपेच पानी हैं, कि सारे ही ब्राबर हैं, चाहे वो मुड़ा है, चाहे वो प पूरी है, कोई फरक नहीं है किसे देपेच भी, teacher should respond to the differences in students learning styles, यह आगे अपना individual differences वाले यह पगल करते हुने हैं, कि सारे बच्चे सेम नहीं हुन्दे, हर एक बच्चा अलग-लग हुन्दा है, हर एक किताब पढ़न दा तरीका भी अलग-लग हुन्दा है, कोई पहली बार क किताब पढ़नी में दिया है, कोई तो तहां समझाना है, का teacher ने इजरे differences है, learning दे, उनना सारे नो respect करनी है, ठीक ठीक के देना, respond करना है, किसना positively respond करना है, as he or she is expected to respond to other human differences, जितना आप हम बाकि human differences नो deal कर देया, कि मुंदा है, कोडी है, केडा background है, बच्चे दा, बच्चे द है, ठीक है, जिस तरह आपन माननके चलते भी ब्राबर है, उसे पर आपन माननके चलना है, कि यह learning styles है, वो difference हुंदेने होना देवेचे, और हर बच्चे नो अपने उनना differences से सामनाल ही deal करना है, caring and supportive behavior from teachers, let the students know, they are well, अगर teacher इना individual differences से आ रखेगा, और उनना positively deal करेगा, ता उस और जिस देनाल क्या होएगा, caring and supportive behavior teacher दा होएगा, और जिस देनाल जड़ा बच्चा है, उसे अंदर positive attitude develop होएगा, next है, he or she should have the skills of reflective learning, reflective learning निया, skills होनी चेह दिया ने, मतलत, जो कुछ भी अपने सिख्या है, और साथे behavior दे बचे, reflect होना चाहिएदा है, through which he or she applies what is learned from teaching to deepen his or her own understanding of the students and learning process, reflective learning, जो कुछ भी अपने सिख्लेया, उसनो अपने apply करना है, जिस देनाल साथ ही जड़ा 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 गहरी होएगी, अपनो जड़ा जड़ा कंसेप्स रिड़ेया हो जड़ा क्लियर होन होने, creating a peaceful classroom is a way to help students respect and appreciate each other regardless of differences, क्या करना है teacher नहीं education institutions से, peaceful classrooms नू create करना है, जिथे सारे जने शांतिनाल रहें, जड़ा शोर होते नहीं होना चाहिएदा, और अलगलग जड़े differences हैं, उनने differences नू त्यांते पच रख दे होए, उननने respect कर दे होए, अपरिशेट कर दे होए, आपने शांतिनाल, हारे कि डिफरेंसिस देनाल अपने रहना है, teacher should be tolerant, open and respectful to the ideas of other, यह सब तो बड़ी गाल है, जिए टीचर है, उसमों आप, tolerant होना, tolerance power होने चाहिएदी है, open and respectful होना चाहिए, the ideas of other, होन क्योंकि कई बार होनदा है, हो सकता, बच्चे आन दे ideas, teacher दे ideas ना लो differ कर दे हो, एक बच्चे दा idea, दूसरे बच्चे दे ideas ना लो differ कर दा होए, तो differences of ideas ना होन दा ही है, तो उसनों लेकिन अपने teacher ने एजुकेशनल institution ने उसनों positively लेना है, उसनों negatively नहीं लेना है, ठीक है, और ideas नों express करन दी जड़ी freedom है, ओहो, teacher ने और educational institutions ने देनी है, तांकि सारे बच्चे अपने मन दी गल जड़ी है, जो भी idea होना के दिमाह देवेच आया है, वो idea जड़ा है, वो अपना परामदल शेर कर सकते हैं, teacher should have skills in eliciting thoughts and posing reflective questions and motivating students to answer enthusiastically, teacher ने एही गल जड़ी में कही है, कि teacher ने क्या करना है, बच्चे नों अपनी गल कहन दा, question दा, answer दसन दा, motivate करना है, तांके जड़ी बच्चे हैं हो, अपने thoughts, विचार जड़ी हैं हो, अरामदल टीचर नों दास सकते, teacher can declare his classroom zone of peace and establish rules to achieve it, teacher अपनी classroom नों peace zone declare कर सकता है, कि मेरी classroom देवेच शांती होनी चाहिए अगर किसे ने गलबी करनी है, तां आइस्ता बड़ी प्यारनाल, respectful manner देनाल करनी है, introduce students the concept of peaceful classroom, उननों दसना, every classroom is full, classroom क्या होनी है, किस ना आप आइसनों में team करयागा सकता है, teacher should affirm his or her students, teacher can say something positive for nice to someone, when an opportunity comes up, he or she can recognize the idea they contribute, teacher ने बच्चे नूँ affirm करना है, affirm ने बच्चे ने जो भी idea देता है, उसनों दसना है कि वो idea ठीक है या गलग है, और उस दी praise करनी है, उसनों appreciate करना है कोई भी idea देन दे ले, बच्चा है, बच्चा हो सकता idea जिड़ा है, वेग देद बे या सही idea देद बे, या teacher ने उसने idea दे respect करके उसनों recognize करना है और उसने idea नों elaborate करना है, जड़ा पाट सही होएगा उस दे आईडिय गा उसनों सही कहना है और जड़ा पाट गलत होएगा उसनों गलत कहा कि असनों ठीक करना है Express feelings appropriately and encourage students to do so Express feelings वाला point अपर पहला कर लेया कि अपने फिलिंग्स, emotions नों express करन देले teacher ने encourage करना है When there are situations that anger जेदे नाल अगर एसन दी कोई situation है जेदे नाल टी चलों गुसा आवे तो रिफ्रीन फ्रॉम अग्रेसिव बीज अपने अपने रियक्ट नहीं करना है Whenever patient is tried the level of anger thermometer in our bodies goes up and he tends to react forcefully लेकि जड़ा सानम गुसा आंदा है तो आपका क्या कर देया है बहुत ज़्यादा मितलब गुसा कर जाने है या harsh attitude साड़ा हो जाना है आपका बच्चा नूँ बहुत ज़्यादा गल्थ भी कहीं बार बोल दने है लेकिन उस टाम जिस टाम गुसा आ रहे है तो आपका इस टीचर ने avoid करना है अगर टीचर ने control करना सिख लेया टीचर ने patience टीचर देवेच आगे तापकर automatically भी बच्चें देवेच भी सारे qualities developer होने है टीचर शुड्ड लर्न हाव टू मैनेज दिया रहें टीचर ने लर्न करना है कि किस तरह हो अपने अंगर नो मैनेज कर साथ है क्योंकि अगर टीचर मैनेज करेगा ताहीं अब जे बच्चे भी करना है instead of exploding और suppressing it ना ता गुसा होना है ना ही उस गुसे नो दुबाना है टीचर केन यूज calming techniques like breathing deeply और gently अपा कहने ना वेज़े गुसा आ रहे है तो लंबे-लंबे साह ले लो गुसा चला जाना है टीचर केन ना students should also be taught appropriate expression of feelings students नो भी अपने दसना है के आपा अपने feelings रूप किसमा express करें जा सकते employ more cooperative and competitive activities cooperative activities are those that will enable the class to work together to pursue a goal cooperative activities promote positive interdependence जो तपा corporate activities करांगे तब क्या होंदा है positive interdependence है एक उसरे तपा positively dependent हुने है टीचर स्टूडेंट्स हैं जोद अपा इक्रिशन और collaborate करके काम करना है skill of communication collaboration जड़ी है वह बहुत जादा जरूरी हुंदी है किसे भी goal नो पहुंचन दे ले next है teach students how to resolve conflict peacefully अपने बच्यानों यह दसना है कि किस तरह अगर कोई conflict हो गया तो उसनों peacefully and constructively किस तरह आप उसनों resolve करेंगा सकता है employ a problem solving approach ठीक है अपने क्या करना है कोई problem solving approach है उसनों लगाना है teacher student teach students how to use this approach and how to dialogue constructively dialogue करना है constructively मड़े बड़े प्यार नाल बोलना है positive बोलना है negative ना remind them that effective dialogue involve the disputants speak to each other in a gentleman effective dialogue क्या है कि effective dialogue दे बचे तेडे disputants है तेडे लिडर है ने आपके बचे लेना दे बचे dispute हो गया वो एक दूसरे देना gentleman देना बड़े प्यार नों गलबात कर देना both words and gestures should be respectful शब्द भी और gestures भी दूना दा त्यान देना है and kind to solve the problem कि दूने जदो ठीक होन के साथे ओधो कोई भी problem ना पहाल कर सकते give practice to students for skills of communication बच्चे नों दसना है कि किस तरा बोलना है जद आपका प्यार ना बोलना के तो conflict sudden नहीं होएगा और अपके से situation आप ठीक कर साथ many conflicts in the classroom arise because of miscommunication बहुत जबहाँ जड़ी conflicts है हों हुंदे इस करके क्योंकि communication साथी ठीक नहीं हुंदी miscommunication हो जांदी है misperception हो जांदी है अपके से चीज़नों गलत टांग देना लपा लेलने है और misunderstanding हो देना पर कुण जाने help student to avoid conflict originating from miscommunication miscommunication करके problems होने होना नों अपकाने दूर करना है clarify करना है change negative statement यह बड़ा important है देखे हो अपकान दो ऐसे एक्जांप्ला दितिया ने बड़ा बज़ी एक्जांप्ला ने जिमें अजर यह negative statement आपने positive convert कर देना है change कर देना है जिमें teacher कहीं पर कहना है जो गुसा होई शट अप ठीक है तो टीचर ने शट अप दिजिए क्या कहना है alternative please keep quiet और दूसरा you are irritating can be said अगर अपने कहना है बच्चा नों कहना है तो इसमें कहा जा सकता है I am bothered when you don't listen कि मैंने परिशानी होंदे यह उसी नहीं सुनने को अपने कहा है मचे समझाया है लास्ट अला पॉइंट अजिंगे सार आ देखो words दा ही हेर फिर है अगर सुना शब्दान नों दुबारा किसी होद्री के नल कहूंगे ता जिड़ा problem में हो नहीं हो लेगी ठीक है ता ए सिगा जिड़ा साथा रूल ओफ एड़केशनल इंस्टिशन और टीचर्स इन डेवल्पिंग दे कल्चर ओपीस एक चोटा जा कोशन है एक कोशन एक आ सकता है बचे कोई डाउट है इस देव इस ता पुछो दोबारा डिपीट कर दो एंपलॉयर प्रोब्लम सॉल्विंग प्रोर्स इंपलाइ प्रोब्लम सॉल्विंग प्रोब्लम सॉल्विंग प्रोब्लम सॉल्विंग करें जा सकता है गल्बत कर रिख क्या करना है इस एक्टिव डायलोग चाहिए था है एक दूसे देना बड़े प्यारनाल गलबात कर देने और जेस्टर जेस्टर जेड़े रिस्पेक्टफुल होने चाहिए और जो तो यह सारी हैं गला हो गया ठीक है तब फिस्टी प्रब्लम है वो अटमेटिकली सॉल्व हो जाएगी जो दो बैट कि आपस जो और इफेक्टिव डायलोग करनगे ठीक है और जो इंडिया और चाइना दी जड़ी बॉर्डर लिस्प्यूट है गया तो दोने जोने बैट कि कंस्ट्रक्टिव डायलोग कर दें तो गलबात करन देनाल जी नहीं है प्रब्लम हो हो सॉल्व हो सकते है ठीक है बचे हां जी स सब्सक्राइब अगर समझना है आगे समझ है हां जी सर बस फिर आज देली यह नहीं है पैन नहीं करांगे आज़े